आज की जो वैकेंसी है ये आपको देखने के लिए मिल रही है जल शक्ति विभाग की तरफ से आपको ये वैकेंसी देखने के लिए मिल रही है। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे तो ज़रूर से इसमें अप्लाई कीजिएगा। इसमें फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पर नहीं रखा गया, कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पर नहीं रखा गया है। और इसमें जो आपको सैलरी मिलने वाली है वो ग्रेड पे यहाँ पर आपको चौवन सौ ग्रेड पे पर सैलरी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रही है। तो बहुत ही अच्छी खासी यहाँ पर आपको सैलरी मिलेगी, तो जरूर से आप इसमें ट्राई कीजिएगा। इसमें जो वैकेंसी अभी निकल करके आ रही है आपको जल शक्ति विभाग की तरफ से फ्रेशर कैंडिडेट के लिए वैकेंसी अभी निकली है। तो सभी कुछ मैं आपको आगे डिटेल्स में बताऊंगा कैसे इसको अप्लाई कर सकता है, कौन कौन इसको अप्लाई करना है। तो सभी कुछ जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। और अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए, जिनसे कि मुझे मोटिवेशन मिलती रहती है आप लोगों के लिए ही अच्छी अच्छी रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन यहाँ पर लाने के लिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
इस चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा, बी बी टेक और I T I only technical field की जॉब्स वैकेंसी की अपडेट मिलती रहती है। तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल सिलेक्ट जरूर से करके रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। और बहुत सारे ऐसे जॉब्स वैकेंसी आते हैं जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता, वो मैं अपने Telegram पर, इंस्टाग्राम पर, WhatsApp Groups में डाल देता हूँ। तो आप लोग जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। सभी का जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। और आप कमेंट सेक्शन में अपना जो भी ब्रांच है, कौन ब्रांच से आप बी बी टेक कर रखे हैं, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा कर रखे हैं या अकाउंट से ट्रेड से I T I कर रखे हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिले।
देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। नेम ऑफ द डिपार्टमेंट में देख सकते हैं जल शक्ति विभाग की तरफ से वैकेंसी आ रही है। और यहाँ पर नेम ऑफ द पोस्ट में असिस्टेंट इंजीनियर सिविल का पोस्ट है, यही का पोस्ट है सिविल ब्रांच में। और यहाँ पर नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो 11 पोस्ट के लिए वैकेंसी है। और यहाँ पर पे स्केल की बात करें तो ग्रेड पे चौवन सौ पे आपको यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है। और कैटेगरी वाइज यहाँ पर रिजर्वेशन इस तरीके से दिया गया है, तो आप इसको देख सकते हैं। तो अभी इसमें ये वैकेंसी निकल कर आ रही, कहाँ से ये वैकेंसी निकल कर आ रही है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Himachal Pradesh public service commission की तरफ से ये वैकेंसी आ रही है, HPSC की तरफ से। तो जो भी कैंडिडेट इसमें इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे, जरूर से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है यहाँ पर दिया गया है दो ऑब्लिक चार दो हज़ार तेईस। और इसकी जो स्टार्टिंग डेट है यहाँ पर दिया गया है क्लोजिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन एक पाँच दो हज़ार तेईस है, रात के ग्यारह उनसठ पी एम तक आप इसको अप्लाई कर पाओगे। और फी जमा करने का भी डेट यहाँ पर सेम दिया गया है। डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट यहाँ पर चार चार दो हज़ार तेईस देख सकते हैं। यहाँ पर अभी online recruitment application O R A invite किया गया from desirous and eligible candidate for recruitment to 11 post assistant engineer civil के पोस्ट पे, जिसमें कि यहाँ पर गेजेटेड पोस्ट है इन जल शक्ति विभाग हिमाचल प्रदेश। और यहाँ पर ग्रेड पे देखने के लिए मिलेगा चौवन सौ ग्रेड पे पर जो पे स्केल रहने वाली है पंद्रह हज़ार छः सौ से लेकर के उनचालीस हज़ार एक सौ, ये पे स्केल आपको रहने वाली है। यहाँ पर पोस्ट डिटेल्स की बात करें तो जल शक्ति विभाग में असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की वैकेंसी है। यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन रहने वाली है यहाँ पर आप देख सकते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन में must possess regular full time degree in civil engineering. तो अगर आप लोग बी बी टेक कर रखे हैं या डिग्री कर रखे हैं या बी एस सी कर रखे हैं इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में, अगर सिविल इंजीनियरिंग में, तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ पर फ्रॉम एन इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी ड्यूली अप्रूव्ड या recognised by the A I C T या यू जी सी।
तो अगर आप इसमें ए आई सी टी या यू जी सी किसी भी अप्रूव्ड या रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से कर रखे हैं बी बी टेक, तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और में करके दूसरा भी यहाँ पर क्वालिफिकेशन है, जैसे कि A M I E enrol up to on और बिफोर इकतीस पाँच दो हज़ार तेरह, ये सभी इंस्टीट्यूट से भी कर रखे हैं तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। Calcutta and institute of civil engineers India Ludhiana Punjab, तो ये सभी से भी कर रखे हैं। तो ये और में है, आपका जो मेन है ये है, तो आप कहीं से भी कर रखे हैं बी बी टेक तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में दिया गया है यहाँ पर, तो डिजायरेबल में जो होता है वो आपका ऑप्शनल होता है, आपका एसेंशियल में जो है वो मैंडेटरी होता है, डिजायरेबल में जो है वो ऑप्शनल होता है। ये अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद एज की बात करें तो यहाँ पर एज में 18 से लेकर के 45 के बीच में दिया गया, 18 से 45 के बीच में आपका एज होना चाहिए, जिसमें कि आपको यहाँ पर कुछ रिलैक्सेशन देखने के लिए मिल जाएगा। जो भी कैंडिडेट हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करेंगे, अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप अनरिजर्व कैटेगरी में आएंगे। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं और एलिजिबल भी हैं तो कैसे इसको अप्लाई करना है, तो आपको इसके Official Website के थ्रू अप्लाई करना होगा। तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा ऑनलाइन एप्लीकेशन के नाम से, तो उस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर भी आप विजिट करके अप्लाई कर सकते हैं। ये इसका Official Website है, जहाँ पर आपको online recruitment application O R A में आपको विजिट करना होगा। वहाँ पर आपको रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के बाद आपको वहाँ पर अपना एक अकाउंट क्रिएट करना है और उसके बाद आप इस फॉर्म को सक्सेसफुली सबमिट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एग्जामिनेशन फ़ी की कितनी पे करने होंगे, तो जो भी candidate general category, E W S category से आते हैं उन लोगों को यहाँ से यहाँ पर चार सौ रुपये पे करने होंगे। और यहाँ पर आपको जो भी S C S T category में आते हैं या ओ बी सी कैटेगरी में आते हैं और वो हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो उन लोगों को एक सौ रुपये पे करने होंगे। और ई एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट और जो है जो हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं या फीमेल कैंडिडेट हैं उन लोगों को इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे नहीं करना है। बात करें इसकी एग्जामिनेशन सेंटर की या सिटीज़ की, तो यहाँ पर तीन लोकेशन दिया गया है, एक धर्मशाला, मंडी और शिमला। ये तीन जगह पर आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा, जो कि सी बी टी एग्जाम्स होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। तो इसमें आप अटेंड कर सकते हैं। ये तीन लोकेशन पर आपका एग्जाम होने वाली है। यहाँ पर एग्जाम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर दो स्टेज में होगा। पहला यहाँ पर स्क्रीनिंग या प्रीलिमिनरी एग्जाम और दूसरा होगा आपका पर्सनैलिटी टेस्ट। यहाँ पर आपका सी बी टी एग्जाम्स होगा, जो कि ऑफलाइन टेस्ट, ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव टाइप में हो सकता है। यहाँ पर दिया गया फाइनल सिलेक्शन के लिए। और इसमें यहाँ पर निगेटिव मार्किंग भी रखा गया, there will be negative marking for incorrect answer as per detail given below, जो कि है यहाँ पर वन फोर्थ का निगेटिव मार्किंग यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रही है। इससे रिलेटेड जो सिलेबस है यहाँ पर दिया गया है, तो आप इसको देख सकते हैं। ये पीडीएफ आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगा, तो Telegram चैनल से जरूर से ज्वाइन होकर रहिए। कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चंस आएंगे, तो यहाँ पर सेवेंटी क्वेश्चंस जो भी है आपका ब्रांच से आएगा, जिसमें कि B B tech civil engineering degree level का होगा। और ट्वेंटी क्वेश्चंस यहाँ पर general knowledge of Himachal Pradesh का रहने वाली है। टेन क्वेश्चंस यहाँ पर जनरल नॉलेज ऑफ नेशनल या इंटरनेशनल अफेयर्स से रहने वाली है। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डाउट क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। देख सकते हैं ये Himachal Pradesh public service commission का Official Website है।
यहाँ पर आने के बाद आप नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट का सेक्शन दिखेगा, इस पर आप क्लिक करोगे तो इसमें जो भी एडवर्टाइजमेंट यहाँ पर रिलीज़ हुई है यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें कि यहाँ पर आप देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर दो ओब्लिक चार असिस्टेंट इंजीनियर सिविल का और जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर का यहाँ पर पोस्ट है। तो इनमें से जिस भी पोस्ट में आप एलिजिबल होंगे अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन का बटन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आएगा, इसमें वन टाइम रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा जिसमें कि यहाँ पर आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना होगा। अगर आप पहले से रजिस्ट्रेशन कर रखे हैं तो यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पर आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर कुछ बेसिक से डिटेल्स आपसे पूछे जाएंगे, जैसे कि email address, mobile number, security question में यहाँ पर अपने मन से कोई सेट कर सकते हैं, जैसे कि which was your first pet और what is the name of your favourite childhood friend. तो इसमें से जो भी आपके अनुसार से इसको सेट, सेट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर उसका आंसर डाल दीजिए और पासवर्ड यहाँ पर कंफर्म करके कैप्चा डाल करके यहाँ पर I agree वाले बटन पर चेक बॉक्स पर चेक कर दीजिए और रजिस्टर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो उसके बाद ये रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद लॉगिन करके आप इस फॉर्म को सक्सेसफुली सबमिट कर सकते हैं। तो I hope आप इसको समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. Video को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसी तरह के जो भी सारी अपडेट आती है इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहती है, उनके लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रखिएगा।
इस चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा, बी बी टेक और I T I only technical field की जॉब्स वैकेंसी की अपडेट मिलती रहती है, तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल सिलेक्ट जरूर से करके रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। और बहुत सारे ऐसे जॉब्स वैकेंसी आते हैं जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता, वो मैं अपने Telegram पर, इंस्टाग्राम पर, WhatsApp Groups में डाल देता हूँ, तो आप लोग जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। सभी का जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। और आप कमेंट सेक्शन में अपना जो भी ब्रांच है, कौन ब्रांच से आप बी बी टेक कर रखे हैं, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा कर रखे हैं या अकाउंट से ट्रेड से I T I कर रखे हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिले।